Hey guys what's up. तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक कमाल का आइडिया बताने वाला हूं और ये आइडिया काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है और इसको आप हर जगह इस्तेमाल कर सकते हो, हर रिलेशन को बचाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। इसे अपने पास हमेशा स्टोर रखना, चाहे आपकी लव लाइफ हो, कहीं भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो और इसका बेनिफिट डेफिनेटली आपको मिलेगा। बस समझने का ही सब कुछ फेयर होता है। तो वो आइडिया जो है उसको मैं स्टार्ट करता हूँ बताना आप लोगों को, और बकवास लगे, वाहियात आइडिया लगे ना, तो कमेंट बॉक्स में जो भी दिल में आए लिख देना। लेकिन अगर आपके पास थोड़ा सा भी अंडरस्टैंडिंग लेवल है ना, तो आप मेरी बात को समझने की कोशिश करोगे कि मैं किस बेस पे और किस गहराई में जाके कहने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो, सबसे पहली बात, चाहे आपकी गर्लफ्रेंड हो या कोई भी हो, ठीक है, सबसे पहली बात कि रिश्ते पुराने क्यों पड़ते हैं, राइट। मतलब कि अगर आपको कोई छोड़ के जा रहा है तो क्यों जा रहा है, ये समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत हर किसी को होती है, लेकिन समझता कोई नहीं है। मतलब कि जैसे मान लो कि आपकी गर्लफ्रेंड है, वो आपको छोड़ के जा रही है, तो हम क्या करते हैं, नॉर्मली ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि वो रोने धोने लगते हैं या उसको मनाने लगते हैं, गिड़गिड़ाने लगते हैं, या उसके बिना नहीं जिया जा रहा है ऐसा लगता है, ठीक है। ऐसा लगता नहीं, ऐसा ही होता है, ऐसा हम करते हैं, ऐसा बिहेव करते हैं, ऐसा रिएक्ट करते हैं। लेकिन यहाँ पे समझने की जो ज़रूरत है, मैं ये नहीं कह रहा कि उस मोमेंट में आप क्या करोगे, मैं ये कह रहा हूँ कि आप पहले ही क्या करोगे, ठीक है, जिससे कि वो मोमेंट ना आए, वो नौबत आपके सामने ना आए। चाहे आपके कोई भी रिश्ते हो, कोई भी रिलेशनशिप हो, चाहे पति पत्नी का हो, चाहे मतलब अनमैरिड हो या मैरिड हो, ठीक है, दोनों में ये अप्लाई होता है। तो यहाँ पे बात ये आ रही है कि लोग छोड़ के क्यों जाते हैं। जाहिर सी बात है कि लोग छोड़ के ये रिश्ता कोई भी क्यों तोड़ना चाहेगा, रिश्ता इसीलिए तोड़ना चाहेंगे क्योंकि वो रिश्ता पुराना लगने लगता है, ठीक है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि जब रिश्ते पुराने लगने लगते हैं तो लोग उनसे छुटकारा पाना चाहते हैं, ठीक है। कुछ लोग होते हैं जो छुटकारा ना भी पाना चाहें तो मजबूरी बस उसको आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं, जद्दोजहद में लगे रहते हैं, तो उसमें कोई मज़ा नहीं रहता है, ठीक है। तो वही लोग कहते हैं कि हाँ ज़िंदगी कट रही है, ज़िंदगी काटने के लिए नहीं जीने के लिए मिली है, तो वही लोग कहते हैं। तो यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि रिश्ते पुराने ना पड़ने पाएँ। अब बात करते हैं जैसे मान लो ना, क्या होता है कि शादी के बाद जो है, जैसे शुरू शुरू में आपको बहुत ही अच्छा एग्जांपल देता हूँ मैं। <clears throat> जैसे मान लो कि गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड, ठीक है, जब वो रिलेशनशिप में आते हैं एक लड़का लड़की, तो क्या होता है, उनमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट होता है, बहुत ज़्यादा रुचि होती है एक दूसरे को जानने की, एक दूसरे को समझने की, बहुत ही प्यार आता है, बहुत ही पता नहीं क्या क्या गिफ्ट वगैरह देते हैं, बहुत ही अच्छी अच्छी बातें करते हैं, साथ जीने मरने की कस्में खाते हैं, पता नहीं क्या क्या, बहुत बहुत फलाना ढिमका वगैरह वगैरह सब कुछ करते हैं। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता जाता है बीतता जाता है, फिर उसके बाद क्या होता है, ऊब होने लगती है, ठीक है, ऊब होने लगती है, मतलब कि तकरार होने लगती है, या वही जो पहले अच्छी लग रही थी अब वो बुरी लगने लगती है, कमियां निकलने लगती हैं। तो ये सब कैसे होता है, क्योंकि वो धीरे धीरे रिश्ता पुराना पड़ रहा है। तो यहाँ पे अब ऐसे ही शादीशुदा लाइफ में भी होता है कि जैसे नई शादी होती है, न्यूली मैरिड जो कपल्स होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा प्रेम होता है, ऐसा हमें लगता है, ठीक है, उन्हें भी लगता है।
जो कि होता नहीं है, क्योंकि प्रेम तो स्टेबल होता है ना, तो लेकिन वो एक तरीके से <clears throat> काफ़ी ज़्यादा रिश्ते में अट्रैक्शन होता है, तो काफ़ी सब कुछ सही सही चलता है। 2, 4, 6 महीने साल भर तक काफ़ी बिंदास चलता है। लेकिन जैसे जैसे वो पुराना पड़ने लगता है, जैसे जैसे समय बीतता है, उनमें तकरार, लड़ाई झगड़ा सब कुछ शुरू हो जाता है। मैं ये नहीं कह रहा कि 100 में 100 होता है, लेकिन 100 में 90% होता है, ये मैं कह रहा हूँ। तो वो जो 1% लोग अनजाने में करते हैं, वही आपको भी करना है, वही समझना है आपको। <clears throat> अब यहाँ पे देखो कि आप अपने रिलेशन को बचाने के लिए क्या कर सकते हो और आपको अपने रिश्ते में नयापन कैसे लाना चाहिए। अब देखो, जैसे कि मान लो कि आप लिव इन रिलेशनशिप में हो, अनमेरिड हो, ठीक है, तो आपकी जो गर्लफ्रेंड है या बॉयफ्रेंड जो भी है, तो उसके साथ कुछ नया करो, ठीक है। नया करने का मतलब, मेरा कहने का मतलब ये है ना कि हमेशा नया करो, और ये नहीं कि केवल एक ही करे, दूसरा भी करे, ठीक है। लेकिन आप अगर इस वीडियो को देख रहे हो तो आप नया करो। जैसे मान लो कि आपने कभी अपनी गर्लफ्रेंड को प्रपोज तो किया है, ठीक है, लेकिन कभी गुलाब का फूल दे के प्रपोज नहीं किया है, तो आप उसे गुलाब का फूल दो। फिल्में देखते हो ना, घुटने के बल टेक के उसे प्रपोज करो, I love you बोलो, जो भी समझ में आए बोलो, will you marry बोलो, जो भी समझ में आए बोलो, नया करो, ठीक है। चुटकुले सुनाओ, जोक्स मारो, नए नए जोक्स मारो, ठीक है। ये भी नएपन का ही एक तरीका है। कभी ऊब गए तो शायरी वगैरह मार दो, ठीक है। फिर उसके बाद कुछ भी नया करो। मेरा कहने का मतलब है आप अपने ऊपर नया कर लो। और एक चीज़ जो होता है ना कि जब कोई गर्लफ्रेंड लड़के बना लेते हैं ना, तो वो सबसे ज़्यादा पता है क्या करते हैं, वो अपने से ज़्यादा लड़की के ऊपर ध्यान देते हैं। ध्यान दो उसके ऊपर, ठीक है, मैंने कहता ध्यान मत दो, लेकिन मैं ये कहूँगा कि उससे ज़्यादा अपने ऊपर ध्यान दो, ठीक है ना। उससे ज़्यादा अपने ऊपर ध्यान दोगे तो इसका मतलब ये होगा कि वो आपके पीछे ही लगी रहेगी, ठीक है। नहीं तो आप उसके ऊपर ध्यान दोगे, अपने आप को गिराते चले जाओगे, आपका स्टैंडर्ड गिरता चला जाएगा, फिर उसकी नज़रों में आपकी वैल्यू ऑटोमेटिकली कम होती जाएगी। तो आपको करना ये है ना कि अपने ऊपर ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। जैसे कि आप अपने आप में नया कर सकते हो, हेयर कटिंग चेंज करा सकते हो, ठीक है। जो अभी तक नॉर्मल चल रही है उसको चेंज करा लो, ये जो चल रही है उसको चेंज करा लो। फिर उसके बाद नए कपड़े पहन सकते हो, ठीक है। अब ये नहीं है कि पूरा का पूरा सेट ही आपके पास नया हो, ठीक है, कोई शर्ट लेके आए उसको पहन लिए, तो इस तरीके से कुछ ना कुछ नयापन होना चाहिए, यानी कि वो आप में देखे और उसकी नज़र कुछ सेकंड तक टिक जाए, ऐसा आप में कुछ चेंजेस होते रहना चाहिए, ठीक है। यानी कि <clears throat> नयापन अगर आप में है तो कोई भी, अब ये मत कहना कि भैया जो सच्चे दिल से चाहेगा ना वो चाहे किसी भी पोजीशन में रहो <clears throat> वो लाइक करेगा ही करेगा, छोड़ के नहीं जाएगा। भाई मेरे जो रियलिटी है ना उसको समझो, ठीक है। मैं यहाँ पे देखो दिमाग किस तरीके से काम करता है, दिमाग का ही विवेक जो है ना वो दिल को एक तरीके से डायरेक्शन देता है। तो यहाँ पे मैं जो कह रहा हूँ दिल की पावर ज़्यादा है, ठीक है, लेकिन आपको ये समझना पड़ेगा कि वाकई में हमारा इंटरनल सिस्टम काम किस तरीके से करता है। चाहे आप कितना भी मजबूत इस समय क्यों ना फील करो, लेकिन जो रियलिटी है उससे आप बच नहीं सकते हो, ठीक है। तो आप इसको समझने की कोशिश करो मेरी बात को, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो आपको बस नयापन अपने रिश्तों में लाना है, घुमा फिरा के बातें मैं नहीं ज़्यादा करूँगा। कुल मिला के इतना है कि अगर आपके रिश्ते में नयापन है तो कोई आपको छोड़ के जाने वाला नहीं है। आप खुद क्यों किसी को छोड़ के जाओगे अगर उसमें आपका इंटरेस्ट होगा तो। अगर इंटरेस्ट नहीं है तो आप जाहिर सी बात है क्यों उसके साथ रहना चाहोगे। रहोगे भी तो मजबूरी बस रहोगे, अगर आपको फ्रीडम दे दी जाए तो आप हट जाओगे वहाँ से। तो मजबूरी बस रहने का कोई मतलब तो होता नहीं, मजबूरी में नहीं प्यार होता है, समझ रहे हो आप ना। तो इस तरीके से नएपन में ही आप वो ताकत है जो आपके रिश्ते को बचा सकता है, ठीक है। बचा सकता है कहने का मतलब ये नहीं है कि जिनमें नहीं होता है वो टूट जाते हैं रिश्ते, टूटते नहीं है, वो टूटने से भी बदतर हो जाते हैं। उस रिलेशनशिप का आप क्या करोगे जो मजबूरी बस घसीटते हुए जा रहे हो, एक एक दिन बस कुछ काट रहे हो, उसका क्या मतलब है। खुल के जीना जिसको कहते हैं वो प्यार है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप भैया अपने रिलेशनशिप में नयापन लाओ, आपकी जो रिलेशनशिप है बिंदास हमेशा सिक्योर रहेगी, ये मैं गारंटी देता हूँ, लिख के दे दूँगा, ठीक है। तो ये एक थोड़ा सा आप लोगों को बताना था, तो उम्मीद है कि आप लोगों के लिए ये थोड़ा सा कुछ आइडिया एक नया लगा होगा, और नया नहीं पुराना ही सही लेकिन कुछ क्लैरिटी आई होगी, ठीक है। तो कैसा है ये मेरा आइडिया Comment-Box में बता ज़रूर देना, ठीक है। Good bye and love you.